सो सत श्री अकाल, नमस्कार, राम राम, आदाब, हेलो एंड गुड इवनिंग गाइस। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल DELHI AQUARIST पे। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त dalbirsingh। तो गाइस आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके DOUBTS क्लियर करने वाला हूं, क्योंकि मैंने जो दो दिन पहले वीडियो डाली थी CANISTER FILTER DIY तरीके से आप किस प्रकार से बना के और आपके हज़ारों, बहुत ज़्यादा हज़ारों पैसे आप बचा सकते हैं कैसे, तो उसके अंदर जो है काफ़ी सारे सब्सक्राइबर के मेरे कमेंट्स आए थे कि ये कैसे करें, वो कैसे है पॉसिबल है, ये कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपके DOUBTS जो है वो सारे क्लियर करने वाला हूँ। कमेंट्स मैं रीड करूँगा और इवन जो कुछ प्रैक्टिकल दिखाने वाली चीज़ है वो भी मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा के कि मैंने वो कैसे किया उस प्रकार से मैं आपको समझाऊंगा, ताकि आपके सारे DOUBTS जो है वो क्लियर हो पाएँ। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखिए, मैं सबसे पहले जो है स्टार्टिंग से स्टार्ट करूंगा। मुझे इस वीडियो के अंदर टोटल जो है 24 कमेंट्स आए थे, जिसमें से कुछ मेरे रिप्लाई भी थे ऑलमोस्ट। तो सबसे पहले जो है नवीन कुमार इंडिया जी ने दो दिन पहले हमें कमेंट किया था, पूछा था कि only one issue, inlet pipe पहले डालना था मीडिया फिल करने से पहले, रेस्ट ऑल गुड। तो नवीन जी देखिए, मैं आपको जो है इसके लिए प्रैक्टिकल करके बताता हूँ कि क्या होता है। Uh, मैंने बेसिकली एक वीडियो जो है मीन्स उसके अंदर एक पार्ट मिस कर दिया था, जो कि मैं अभी आपको दोबारा से बताने वाला हूँ नवीन जी। uh, जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, ये जो है बॉटल है, मीन्स ये पाइप है समझिए, और ये एक जो है पीवीसी का पाइप है। तो ये जो CANISTER FILTER दो फीट का मैंने लिया था पीवीसी के पाइप का, उसके अंदर एज इट इज़ मैंने सॉफ्ट वाला जो पाइप अंदर की तरफ लगाया था, यहाँ पे ढक्कन की तरफ जो अंदर की तरफ गया था, वो वाला पाइप जो है डायरेक्टली मैंने एज इट इज़ नहीं डाला था नीचे। उसके अंदर सबसे पहले मैंने पीवीसी वाले पाइप के अंदर ये एक और पीवीसी का पाइप इस प्रकार से डाला था और वो सट गया था, वो पीवीसी के जो दूसरा वाला पाइप था प्लास्टिक वाला पीवीसी का। और उसके बाद फिर मैंने मीडिया फिल्टर वगैरह इसके अंदर ऐड किया, स्पॉन्ज डाले, तो वो जो है एज इट इज़ साइड में ऐसे लगा हुआ था। और उसके बाद फिर इसके अंदर इस नोजल, इस पीवीसी के पाइप के अंदर फिर मैंने सॉफ्ट वाला नीचे जो है पाइप डाला था और वो ईजिली चला गया था। तो अगर आप इस प्रकार से करेंगे तो आपको जो है मीन्स फिल्टर मीडिया आप ऐड करें, स्पॉन्ज ऐड करें, तो आपका पाइप जो है बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। तो ये जो है बेस्ट तरीका है। ये पार्ट मैं मिस कर गया था, इसलिए मैंने आपके DOUBTS के ऊपर दोबारा से ये वीडियो जो है बनाना, बनाने के लिए सोचा। तो नेक्स्ट कमेंट के लिए चलते हैं। अगर स्टिल आपको डाउट हो नवीन जी, आप मुझसे पूछ सकते हैं वीडियो के अंदर कमेंट सेक्शन के अंदर। दूसरा जो है how will you do cleaning, ये पूछा है श्रीवास्तवा चिन्ह, श्रीवास्तवा चिन्ह जी ने पूछा है 58 मिनट्स अगो, जस्ट अभी आया है, एक घंटे पहले ही रिप्लाई इनका। How will you do cleaning. देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल ये दोबारा से ले लेते हैं बॉटल। श्रीवास्तवा जी, जैसे कि आप देखेंगे ये पीवीसी का दो फीट वाला पाइप है, ठीक है, जिसके अंदर हमने ढक्कन लगाया था और ऊपर से दो पाइप जा रहे थे इस प्रकार से। तो आप किसी भी लकड़ी की मदद से जब खाली करेंगे पूरा का पूरा canister filter, तो ये जो ऊपर वाली कैप है ये बहुत ईजिली निकल जाती है। आप एक दो बार लकड़ी से इसको ऐसे ऐसे करेंगे, जैसे कि ये लकड़ी है फॉर एग्जांपल, तो आप लकड़ी को इस प्रकार से रखेंगे इसकी कैप के ऊपर, तो आप नीचे से इसे चोट मारेंगे ठक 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 करके चारों तरफ से, तो आपका जो है ईजिली कैप उतर जाएगी। एक बार कैप उतर गई उसके बाद जो है आप अंदर की स्पंज निकाल के और नॉर्मली नॉर्मल तरीके से साफ़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट टाइम जब आपको दोबारा से कैप लगानी होगी तो तब आपको ध्यान रखना होगा कि आसपास पूरी जो टेप मैंने यूज़ की थी प्लास्टिक वाली जो सबमर्सिबल वगैरह के अंदर यूज़ होती है, तो वो आपस में आप आसपास आप पूरी लपेट दीजिएगा, उसके बाद ढक्कन को इस प्रकार से क्लोज़ कीजिएगा तो वो बिल्कुल जो है हो जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बिल्कुल भी। क्योंकि मैंने ये canister filter बनाने के बाद भी एक्सपेरिमेंट जब मैं कर रहा था सक्सेसफुल इसे करने के लिए, तो मैंने पाँच छः बार इसको ओपन किया और क्लोज़ किया, ओपन किया क्लोज़ किया, तो बहुत ईजिली जो है ये ओपन हो जाता है। और ज़्यादा इसको जो है आपको ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार आपने ओपन कर दिया उसके बाद आपको छः महीने बाद ही मतलब कि फ़िल्टर क्लीन करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इतना बड़ा फ़िल्टर, इतना मीडिया इसके अंदर, इतनी सारी स्पॉन्ज, आपको रेगुलर जो है इसको क्लीनिंग करने की इतनी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो आपको साल के अंदर एक दो बार ही, तीन बार मतलब कि इसे साफ़ करना होगा, वो डिपेंड करता है आपका एक्वेरियम का साइज़ क्या है। तो नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं। स्टैंडर्ड एंटरप्राइजेस जी ने एक दिन पहले, स्टैंडर्ड जी मुझे आपका नाम तो नहीं मालूम क्योंकि आपके चैनल का नाम यही आ रहा है। इन्होंने लिखा है, सर ये जो आपने बड़ा वाला पीवीसी पाइप लिया है, पीवीसी साइज, इसका साइज़ क्या है और डायमीटर कितना है? इनको हालांकि मैंने ऑलरेडी रिप्लाई कर दिया, स्टिल मैं आपको बता देता हूँ। जो बड़ा वाला मैंने पीवीसी का पाइप लिया था वो दो फीट ऊंचा था और छः इंच चौड़ा था। तो ये वाला साइज़ जो आपको बहुत ईजिली जो है हर किसी शॉप पे मिल जाएगा, ये बहुत कॉमन साइज़ है। इससे अगर आप बड़ा लेते हैं तो फिर आपको परेशानी आएगी, बारह इंच के करीब या फिर आठ इंच का भी जो है नॉर्मल मिल जाता है। लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना बड़ा बनाना चाहते हैं और कितना चौड़ा आप लेना चाहते हैं। आप छोटा पतला भी ले सकते हैं अगर आप एक फीट टैंक के लिए बना रहे हैं। अगर आप बहुत बड़े टैंक के लिए बना रहे हैं तो आपको बारह इंच वाला पाइप पाइप चाहिए होगा। लेकिन मैंने जो है दो फीट का और छः इंच डायमीटर वाला वो यूज़ किया था पाइप। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। रिक्षित दत्ता जी का मैसेज आया है, एयर पाइप क्यों ये नहीं समझ में आया। भाई देखो, अगर हम इस बॉटल को नाम में एक बार देख लूँ, रिक्षित दत्ता, तो रिक्षित दत्ता जी आपके इस मैसेज का जो है रिप्लाई मैं देना चाहूँगा, मीन्स इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा। अगर हम इसके कैप को पूरे तरीके से सील पैक कर देंगे, बिल्कुल बंद कर देंगे, तो अंदर जो है इतना ज़्यादा प्रेशर बन जाएगा कि वो पीवीसी का पाइप जो है फट भी सकता है। तो जब हम इंटरनल फिल्टर यूज़ करते हैं, आपने देखा होगा इंटरनल फिल्टर के अंदर से भी जो है एक पाइप जाता है बाहर की तरफ, जहाँ से ऑक्सीजन वो कलेक्ट करके और अंदर आके वो बबल छोड़ता है। हालांकि इस फिल्टर के अंदर जो है वो बबल्स तो नहीं निकलेंगे क्योंकि ये दोनों इनलेट और आउटलेट वाला पाइप है, तो ये आपस अपने आप में ही जो है ऑक्सीजन का काम करें। लेकिन हमने जो प्रेशर वाला जो जो पाइप है अलग से इसलिए लगाया ताकि ये जो है इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर ना बने, प्रेशर ना बने। अगर इसके अंदर हवा आ गई तो प्रॉपर तरीके से ना ही इनलेट काम करेगा और ना ही आउटलेट। तो चलिए नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं।
और आप।
नेक्स्ट कमेंट है, मैं हूँ बैटमैन कार्स, इस इनके चैनल का नाम है मैं हूँ बैटमैन कार्स। दो दिन पहले इन्होंने मैसेज किया था। निप्पल जो मैंने व्हाइट कलर के ऊपर लगाए थे पीवीसी पाइप और दो इनलेट और आउटलेट पाइप अटैच करने के लिए, इन्होंने पूछा है कि निप्पल क्या साइज़ थे और पाइप डेढ़ इंच था, सॉरी आधा इंच था या पौना, क्या साइज़ था। देखिए इनका नाम है मैं हूँ बैटमैन कार्स, मुझे इनका नाम नहीं पता, लेकिन आ, इसकी इसका मैस इसका रिप्लाई जो है ये इन, इसकी इसकी इस कमेंट की इंफॉर्मेशन ये है कि देखिए आप जो भी पीवीसी का पाइप लेंगे, निप्पल का साइज़ लेंगे, तो पीवीसी का पाइप जो उसके अंदर फिट होना चाहिए। तो मैंने जो है पौने इंच का लिया था और ये पीवीसी का पाइप जो है आधा इंच के करीब होगा और वो थोड़ा सा जो है बड़ा था वो, और वो जो पौने इंच का पाइप था वो ये वाले पीवीसी के पाइप के अंदर जो है इस, इस प्रकार से फंस गया था बिल्कुल। तो आप वही साइज़ लीजिए, जब आप मार्केट में जाएंगे तब आपको जो साइज़ का चाहिए, मैंने तो अपने हिसाब से लिया था जो जिस प्रकार से इसकी फिटमेंट हो रही थी, तो आप अपने हिसाब से देखिएगा। अगर आपको शॉप पे खड़े खड़े ही आपको देखना होगा कि निप्पल के अंदर जो है कौन सा किस साइज़ का पीवीसी पाइप जो है जाता है। अगर आप छोटा लेंगे तो इनलेट और आउटलेट वाले के पाइप के अंदर प्रेशर ज़्यादा आएगा, अगर आप बड़ा लेंगे तो प्रेशर जो है कम आएगा, वो तो जाहिर सी बात है। सो गाइस ये सारे अभी तक कमेंट्स आए थे। अभी अगर आपको स्टिल और भी कुछ पूछना है, अगर आपको कोई और भी डाउट है, हाँ एक जो है कमेंट मुझे Instagram पे आया था, पर्सनल मैसेज के अंदर डीएम किया था भाई ने मुझे, और उनका नाम नहीं मालूम, लेकिन उन्होंने किया था मुझे डीएम, मुझे याद है कल कल ही किया था जस्ट। उन्होंने पूछा था कि ये इनलेट वाला जो जो पाइप है, इनलेट और आउटलेट वाला, ये काम कैसे कर रहे हैं, मतलब कि कैसे ये पानी अंदर खींच रहा है और कैसे जो है ये बाहर जा रहा है, मतलब इसका क्या मैकेनिज्म है, आपने किस, किस प्रकार से बनाया है। तो देखिए उसकी वैसे मैंने उन्हें डीएम कर दिया था, information same on the spot उनको मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी थी। स्टिल मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दोबारा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जैसे ये दो इनलेट पाइप है, इन ये इनलेट है और ये आउटलेट है। मैंने आउटलेट वाले पाइप के अंदर इसके नीचे की तरफ जो है पंप लगा दिया और जो इनलेट वाला पाइप है ये बिल्कुल खाली है। इस ये एक्वेरियम के अंदर जा रहा है पाइप और उसके बाद नीचे सबसे जा रहा है, इसके थ्रू जो है पानी आएगा। अब ये पानी आएगा कैसे? सबसे पहले आपको जो पीवीसी का हमने दो फीट का फिल्टर बनाया है उसको आपको पूरी तरीके से फिल कर लेना है पाइप से, पानी से। तो उसको जो है कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप जो इनलेट वाला पाइप है उसको जब आप नीचे की तरफ करेंगे तो पानी जो है नहीं जाएगा उसके अंदर, और आप उसके आगे इस प्रकार से ऐसे पानी ऊपर डाल के और जब पानी पाइप के अंदर रह जाएगा तो आप उसको इनलेट वाले पाइप को एक्वेरियम के अंदर डाल दीजिएगा इस प्रकार से, और पानी का जो फ्लो होगा वो अपने आप जो है पीवीसी के पाइप के अंदर चला जाएगा। और उसके बाद जब पूरी तरीके से फिल हो जाएगा पानी उसके अंदर तो आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट आपको ऑन कर देना है और वो अपने आप काम करेगा। वो काम जो है इस प्रकार से ही करेगा कि जो इनलेट वाला पाइप है उसका प्रेशर जो है वो खींच रहा है आउटलेट वाला पंप। जब वो पंप पानी खींचेगा तो इनलेट से पानी पानी जो है अंदर आएगा, और पानी को जो है रास्ता चाहिए होता है, चाहे एक छोटी सी बूंद क्यों ना हो, एक छोटा सा छेद क्यों ना हो, पानी जो अपना रास्ता निकाल के निकल जाता है। तो सेम इसी प्रकार हमने जो है रास्ता दिया हुआ है इनलेट वाले पाइप को पीवीसी के पाइप के अंदर, canister filter के अंदर आने के लिए, और जो आउटलेट वाला पाइप है उसको पाइप दिया हुआ है पानी बाहर जाने के लिए। तो सिंपली जो है आप जब इसे पानी से भर लेंगे फिलअप तो वो अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। इनलेट से पानी जो है आउटलेट वाला पंप खींचेगा पानी और उसके बाद वो हो जाएगा एक्वेरियम के अंदर। स्टिल गाइस अगर आपको कोई भी डाउट हो इस वीडियो के रिगार्डिंग, क्योंकि ये वीडियो के माध्यम से जो है काफ़ी सारे हज़ारों पैसे बचे बचने वाले हैं काफ़ी सारे जो हॉबिस्ट हैं उनके, और अगर स्टिल आपको कोई डाउट है इस वीडियो के अंदर के कमेंट सेक्शन के अंदर आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं बिल्कुल प्रयास करूँगा जल्द से जल्द आपके कमेंट का रिप्लाई करने के लिए। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, मैंने आपके डाउट्स क्लियर किए होंगे। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए सत श्री अकाल एंड गुड बाय।